तो विधानसभा चुनाव में बीजेपी की हार की समीक्षा करने के लिए राज्यसभा में मुख्य सचेतक नारायण पंचारिया आज कोटा पहुँचे, जहाँ उन्होंने शहर और देहात बीजेपी कार्यकर्ताओं के साथ मंत्रणा की। वहीं मौजूदा और पूर्व विधायकों से भी चर्चा की गई। इस बीच नारायण पंचारिया से खास बातचीत के हमारे सहयोगी भंवर एस चारण ने।
राजस्थान में पराजय झेलने के बाद अब बीजेपी हार के कारणों की पड़ताल कर रही है और राज्यसभा में मुख्य सचेतक नारायण पंचारिया आज कोटा पहुँचे, जिन्होंने यहाँ पर बीजेपी के पूर्व विधायकों से, पार्टी पदाधिकारियों से और देहात बीजेपी के कार्यकर्ताओं के साथ मीटिंग की है। तो पंचारिया साहब, क्या कुछ हार के कारण निकलकर सामने आए हैं?
कार्यकर्ताओं के साथ बैठ करके और विधानसभा चुनाव को लेकर निश्चित हम मान के चलते हैं कि जो हमारी अपेक्षाएँ थी उसके अनुरूप हमें परिणाम नहीं मिला है। जनता के जो आदेश दिया है उसकी हमारी पार्टी और हमारे कार्यकर्ता, हमारे नेता उसका सम्मान करते हैं। उसी के अनुरूप जो है हम हमारे विपक्ष की भूमिका निभाएँगे। ये भारतीय जनता पार्टी का स्पष्ट मत है।
लेकिन जिस तरह से विधानसभा चुनाव के बाद कार्यकर्ता का मनोबल गिरा हुआ है, लोकसभा चुनाव को लेकर तैयारियाँ आपने शुरू कर दी है, उस मनोबल को वापस ऊपर उठाना बड़ी चुनौती है आपको लगता है?
पहले तो मैं कतई आपके इस विचारों से सहमत नहीं हूँ कि भारतीय जनता पार्टी का मनोबल गिरा है। भारतीय जनता पार्टी का मूल मंत्र जो है वो राजनीति में आने का मंत्र ये नहीं रहता कि हम सत्ता हासिल कर दें। सत्ता प्राप्त करना ही हमारा लक्ष्य नहीं है। हम उसी उत्साह के साथ और हमारा कार्यकर्ता ने पूरे संपूर्ण राजस्थान में आपने देखा होगा अंगड़ाई ली है। 2019 संपूर्ण भारतवर्ष में राजस्थान सहित, जिसमें कोटा भी शामिल है, कमल का फूल खिले, नरेंद्र भाई मोदी देश के प्रधानमंत्री बने, उसकी रचना हमने आज से ही शुरू कर दी।
लेकिन प्रदेश में जिस तरह की पराजय हुई है पंचारिया साहब, आखिर इसके कारणों की पड़ताल के साथ क्या जिम्मेदारी भी तय की जाएगी?
देखिए, जिम्मेदारी तो पहले से ही तय है। हम तो केवल मात्र ये देख रहे हैं बैठ करके आपस में कार्यकर्ताओं और नेताओं से इसी बात के लिए हम चर्चा कर रहे हैं कि जब हमारा दायित्व था उसके अंदर ऐसी क्या बात हो गई जिससे कि हम अपेक्षा के अनुरूप परिणाम नहीं लाए, उस संबंध में हम बातचीत कर रहे हैं।
कुल मिलाकर लोकसभा चुनाव की तैयारी में बीजेपी ने शुरू कर दी है।
उसका बदला, इसका बदला निश्चित तौर पर ताल ठोक के भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता जनता से आशीर्वाद लेगा और हम पुनः 19 के अंदर नरेंद्र भाई मोदी जी को देश का प्रधानमंत्री बनाएँगे।
तो राज्यसभा में सांसद नारायण पंचारिया दावा कर रहे हैं कि 2018 के पराजय का बदला बीजेपी का कार्यकर्ता राजस्थान में 2019 में लेकर रहेगा। हार के कारणों की पड़ताल को लेकर हालाँकि बीजेपी के नेता भी ज़्यादा कुछ कहने को तैयार नहीं है, लेकिन ये जरूर वो कह रहे हैं कि हमने दिल्ली के चुनावों की तैयारी अभी से शुरू कर दी है। कैमरामैन रामेश्वर कुशवाहा के साथ भंवर चरण, first India news, कोटा।